सभी को प्रणाम, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत मस्त होंगे। तो जी बस यहाँ पर अगले दिन जो मतलब कल तो श्राद्ध था तो अब ये नेक्स्ट डे का दिन है तो बस मैं गाय नहा धो ली हूँ और आ गई हूँ किचन में। बस सुबह का टाइम कितने बज रहे हैं इस टाइम है ना, सवा सात, साढ़े सात का टाइम है। तो मैं यहाँ पे ना आलू छील रही हूँ बेटे का टिफ़िन दूँगी और बनाऊँगी आलू के पराठे। तो आलू भी है ना, बिल्कुल है ना, नए वाले आलू हैं और है ना थोड़े से वैसे हो रहे हैं, पिचक से रहे हैं। तो सोचा कि आज इन्हीं का ही बना लेती हूँ। थोड़े से ही आलू के पराठे में क्या है ना, आलू बहुत ज़्यादा लग जाते हैं तो ख़त्म हो जाते हैं। तो बस यहाँ पर आलू है ना, मैं छील लूँगी और बनाऊँगी आलू के पराठे। एक तरफ़ रख रखा है दूध, आटा मैंने गूँथ लिया है और दूध वगैरह दे के यहाँ पर बस कर लूँगी आलू के पराठे में की तैयारी। तो बस छील लिए हैं, काफ़ी गर्म थे तो बार बार हाथ जल रहे थे। तो यहाँ पर इनमें ना मसाला वगैरह सब ऐड कर दूँगी और पहले गाय की रोटी बनाऊँगी क्योंकि वैसे भी मैं निकालती हूँ और श्राद्ध भी चल रहे हैं तो गाय की रोटी तो ज़रूरी है। और मैं नंगे पैर ही हूँ, चप्पल नहीं पहनी। अब है ना ठंडा ठंडा सा फ़र्श है ना, क्योंकि मौसम थोड़ा सा चेंज हो रहा है तो बहुत ही अच्छा लगता है ना मौसम। तो यहाँ पर बस सब ये मैं जो आलू की पिट्ठी बनाऊँगी इसमें हींग, जीरा, थोड़ा सा अजवाइन अजवाइन मैं ज़रूर डालती हूँ। आप भी एक बार अजवाइन डाल के आलू के पराठे खा के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। जीरा भी डाल लें, बट ये है कि अजवाइन भी डालें तो उससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आलू के पराठे में। और सारे मसाले डाल लेंगे और थोड़ा सा ना इसमें आप गरम वो काला नमक भी डालें, उसका भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो बस चटपटे से आलू आलू की मैंने जो है ना स्टफ पिट्ठी जो है तैयार कर ली है। और धनिया, हरी मिर्च आज कुछ नहीं था, हरी मिर्च थी पर है ना कभी कभी आलस आ जाता है, <laughs> मेरा मन नहीं करता, मैंने आज ऐसे ही बिना उसके ही बना दिया है। तो पहले यहाँ पर मैं गाय की रोटी निकालूंगी, उसके बाद जो है वो टिफ़िन वगैरह में आ, के पराठे जो है मैं वो सेक लूँगी। और है ना दिमाग में इतनी टेंशन चल रही है मेरे ना, जो चीज़ें चलने लगती है ना तो वो टेंशन है ना चलने ही लगती है। अब ये देखिए, अब सफाई भी करनी है, पीछे मैं सोच रही हूँ स्टोर से लेके चलूँ, पर ये ना कमर भी कसनी, बोलते ना कि मुँह एक कहावत होती है कमर कसनी पड़ेगी। अब कमर किस तरीके से कसें, मेरे तो कमर भी पट्टा बंध रहा है। ये हंसने की बात है, बस मैं हम मजाक में ले रही हूँ, बट ये है कि क्या करें भाई, हंस खेल के ही ज़िंदगी निकल जाती है, वरना तो है ना रोते रहो, दुखी होते रहो, कुछ नहीं हो सकता है ना। तो यही है, हंस लो बोल लो, ठीक है, और थोड़ा सा अपना गम हल्का कर लो। बट ये है कि मेरे ये जो मैं बेल्ट लगा रही हूँ ना, काफ़ी हल उससे ना बहुत रिलैक्स मिला है, बहुत ही रिली बहुत ही रिलीफ मिला है मुझे इसके लगाने से। एक तो ना सपोर्ट मिल रहा है इससे। पहले भी मैंने ना बीच में सोचा तो था कि मैं लगा लूँ, बट ये है कि फिर है ना इतना गंभीरता से नहीं सोचा था। जब है ना हमारे ऊपर बिल्कुल अंत का तंत आ जाता है ना, जब भी हम लोग सोचते हैं। तो पहले भी मैंने सोचा था कि ये लगा लूँ तो काफ़ी रिलैक्स मिलेगा, पर यह है कि चलिए कोई नहीं, देर आए दुरुस्त आए, तो अभी भी है ना ठीक है, अभी थोड़े दिन लगा लूँगी ना तो काफ़ी मुझे इससे रिलीफ मिलेगा। बट ये है कि थोड़ा सा शरीर में अंदर हाथ पैरों में ना अकड़ाहट सी हो रही है, वो शायद मुझे लग रहा है कि मौसम की वजह से हो रही है, क्योंकि मौसम भी उतार चढ़ाव में मेरे ना होता है। जब मौसम उतरता है चढ़ता है ना तो मेरे ये ज़ुकाम की और ये शरीर अकड़न की थोड़ी सी प्रॉब्लम होने लगती है। कह लो बुखार के भी अंदर से हरारत सी रहने लगती है, तो ठीक है वो होता रहेगा। तो अब यह है कि ना मैंने जैसे बताया मेरे को टेंशन सी लग जाती है कि भाई सफाई सफाई किस तरीके से होगी। देखिए बाहर की सफाई तो हम किसी से करवा लें, पर यह ना कि अंदर जो हमें अब अलमारी वगैरह ये सब चीज़ें तो हमें खुद ही करनी पड़ेंगी ना। तो बस अकेले तो देखिए मेरे बस की नहीं है है ना। तो मैंने हस्बैंड जी से कहा है कि मैंने कहा टिफ़िन वगैरह दे दूँ और उसके बाद है ना थोड़ा सा आधा घंटा करेंगे सफाई, बस इतना इतना लेके चलना पड़ता है। नहीं तो ना ये सोचो कि भाई दो तीन घंटे लगातार हम लोग सफाई कर लेना, वो चीज़ तो बिल्कुल भी नहीं होने वाली, ठीक है। तो आधा आधा घंटा ही लेके चलूँगी तो भी हो जाएगा, और इतनी ना प्रेशर देंगे ना तो फिर ज़्यादा दिक्कत आने लगती है। तो बस यहाँ पर मैं टिफ़िन वगैरह की बना दूँगी और हम भी दोबारा दूध चाय वगैरह कुछ भी ले लेंगे, तो फिर थोड़ा सा लगेंगे स्टोर में। आ, देखेंगे, मतलब स्टोर में काफ़ी सारा सामान भरा है, तो आज थोड़ा सोच रही हूँ कि हल्का करूँ, क्योंकि ना आजकल आजकल सोचते सोचते ना बहुत ज़्यादा टाइम है ना निकलता ही जा रहा है। त्यौहार सिर पे आ गया और शादी भी हमारे जो घर में वो भी सिर पे आ गई है। तो जी बस यहाँ पे खूब खूब सारी मैं स्टफिंग भर भर के ना पराठे सेक रही हूँ। बेटे को इसी तरीके से पसंद है, खूब सारे आलू की स्टफिंग भर के, है ना, और बहुत ही अच्छे बनेंगे, फटने के भी नहीं है। क्योंकि है ना मैंने कई बार पहले भी आपसे शेयर करा है कि आलू का पराठा बनाया ना तो जो आटा हम लगाते हैं ना वो थोड़ा सा ना मुलायम है ना, जैसे थोड़ा सा हल्का पतला रखना चाहिए, तो बिल्कुल भी है ना पराठा ना बिल्कुल भी नहीं फटेगा और अच्छा करारा बहुत ही अच्छा बनेगा, फूलेगा भी, और ना भी फूले तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये जो आलू का पराठा है ये तो करारा करारा बिना फूला भी अच्छा लगता है, चलता है, क्योंकि इसकी जो अंदर की वो स्टफिंग होती है ना वो अगर अच्छी तरीके से सिक जाए ना तो बड़ा ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए बस ये इसके मैं टिफ़िन के लिए बना दूँगी, और अभी हम लोग तो खाएंगे नहीं, बाकी मैं नहा ली हूँ। पर यह जैसा मैंने पहले बताया था कि मैं इतनी जल्दी से लेती नहीं हूँ कुछ भी नाश्ता, और मेरी शुरू से आदत है ना, जब मेरे हस्बैंड जी खा लेते हैं ना उसी के बाद मेरी ऐसी आदत हो रही है कि मैं ना जब ही खाऊंगी, है ना, चाहे उन्हें चाहे उन्हें दोपहर के ग्यारह बज जाएँ, मैं तब भी नहीं लेने की। वो बोले जाएंगे कि तुम ले लो, तुम ले लो, तुम्हें दवाई लेनी है। पर है ना शुरू से ऐसी आदत हो रही है कि भाई चलो आ, शाम का तो ऐसा हो जाता है, देखिए वो लेट सवेर हो जाते हैं या किसी टाइम मैं जल्दी भी खा लेती हूँ, कोई दिक्कत नहीं होती शाम को। पर यह है भाई सुबह का टाइम मेरे से नहीं खाया जाता, ऐसा लगता है भाई उन्हें खिला दूँ उसके बाद ही। और या फिर ऐसा भी होता है कि हम दोनों साथ भी खा लेते हैं ना सुबह के टाइम।
तो मन नहीं मानता कि ना भाई हस्बैंड से पहले मतलब खा लूँ मैं मैं नहीं खाती, पता नहीं कि मेरी आदत भी है। और तो बस मैंने भी यहाँ पे कॉफ़ी ले ली थी, उनकी चाय बना दी थी, वो कॉफ़ी नहीं लेते क्योंकि उन्हें थोड़ा सा ना बीपी की शिकायत है। और मुझे लो बीपी की शिकायत है तो मुझे कॉफ़ी चाहिए ही होती है और मेरे को कॉफ़ी जो है ना थोड़ा सा एनर्जी का काम देती है है ना। तो मैंने पी ली थी और लग गई हूँ मैं स्टोर में तो वो काम जो मतलब थोड़ा सा ना यहाँ पे करके हस्बैंड जी चले गए हैं बाहर क्योंकि आ गया था कूड़े वाला, कूड़े वाली गाड़ी आ गई थी तो बस वो सारा सामान मैंने उन्हें दे दिया था, बहुत सारा कचरा निकला। सोचो ना कई कई महीने मतलब ये रख लो, फिर वो अगले साल के हाँ अभी काम आएगा फिर रख लो। और एंड टाइम पे ऐसा आता है, भाई मेरे साथ तो ऐसा होता है कि कई कई सालों का रखा हुआ होता है ना, फिर लगता है कि अब तो फेंकना ही पड़ेगा और वो कुछ इस्तेमाल में भी नहीं आता। दो दो तीन तीन साल का रखा हुआ था, पता नहीं कहीं थर्माकोल कहीं कुछ, और अब रख लिए, काम आ जाएँगे काम आ जाएँगे। और पता है क्या, अगर एक भी चूहिया या चूहा घुस गया ना तो तबाह कर देता है। तो इस चक्कर में मुझे तो निकालना ही पड़ा। तो बस जी ऐसा ही कर दिया था। बाकी यहाँ स्टोर में चूहा बाई चांस घुस जाता ना तो वो मर के निकलता है, पता नहीं क्यों। फिर है ना मैं इसको स्टोर को बिल्कुल ही बंद रखती हूँ। दो बार ऐसा केस हुआ है, मेरा बड़ा मन दुखी हुआ है क्योंकि पता नहीं किसी तरीके से खुला रह गया होगा, या तो ना मैं जैसे सर्दियों में ना धूप आती है ना तो वो थोड़ी देर के लिए आती है और थोड़ा सा ना सीमा सीमा सा रहता है, तो मैं कि दरवाज़ा खोल देती थी धूप की वजह से कि भाई थोड़ी सी है ना इसमें रोशनी सी जाएगी, धूप की थोड़ी सी भी वो जाएगी ना तो अंदर से जो ठंडक सी है ना वो चली जाएगी। और पता नहीं इस बीच में छोटी सी चुईयाँ अंदर घुस गई होंगी, दो बार की बात हुई है ऐसे। और मैंने ना शाम को बंद कर दिया, वो मुझे नहीं पता थी कि अंदर ही रह गई। अब जी देखो पता हो तो आदमी ऐसा काम ही ना करे, और मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि वो अंदर है। और ना मैंने कई दिनों तक वास्ता भी नहीं पड़ा ये स्टोर खोलने का। और जब मैंने ना चार से पाँच दिन बाद स्टोर खोला तो बहुत तेज़ बदबू आ रही थी, तो मुझे लगा मैंने को हो हो गया काम, ये तो चुईयाँ घुस गई, बड़ा दुख हुआ। तो जब से ना मैं अगर मुझे खोलना भी होता है ना, हवा भी दिखानी होती है ना, तो मैं खड़ी रहती हूँ जब तक मैं कपड़े धोती हूँ ना उस टाइम तक मैं इसको दरवाजे को खोले रखती हूँ, नहीं तो मैं झट इसको बंद कर देती हूँ। तो जी करिए थोड़ी सी, और कल को फिर थोड़ी देर लगेंगे तो एक घंटे में ये स्टोर का तो काम निपटेगा। चलिए किसको कर दिया है बंद, ये कबाड़ा निकाल दिया है और लगा ली है मशीन। बस जी अब धुलेंगे धोबी घाट, है ना, बहुत सारे कपड़े धुलेंगे। और धीरे धीरे मैं ना कपड़ों का जो अपना बर्डन है ना बिल्कुल कम करती जा रही हूँ और बड़ा मुझे रिलैक्स भी मिल रहा है क्योंकि कपड़े होते जा रहे हैं कम धुल धुल के, जितने भी एक्स्ट्रा वेक्स्ट्रा पर्दे वगैरह हैं धीरे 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 निमटते जा रहे हैं। तो आज का दिन खाली था, कल को फिर श्राद्ध है, कल हमारी मेरी जो सासू माँ है उनका श्राद्ध है, तो एक दिन छोड़ के एक दिन मतलब पंचमी का पापा का होता है तो सप्तमी का हमारी सासू माँ का, तो ठीक है कल को फिर है। तो आज जितने भी कपड़े हैं वो धुल जाएंगे। और जी श्राद्ध वाले दिन है ना, जब तक पंडित जी वगैरह नहीं जिम लेते तो शाम ही हो जाती है, तो शाम को ही कपड़े धुलते हैं, है ना।
क्योंकि हमारा इकट्ठे का मतलब सामूहिक खाना होता है हमारे सबका, पूरे परिवार का। तो बस आ, कल ना भी धोऊँगी तो भी मेरा चलेगा। और यहाँ देखिए मैं बस अब है ना मेहंदी भी लगा लूँगी। आज का दिन थोड़ा सा खाली भी था और ये था कि भाई बाल भी धुल जाएँगे, नहीं तो अभी पीछे तो ऐसा रहा, कभी काशी, कभी मंगल, कभी शनिवार, कभी प्रदोष, तो इस चक्कर में ना पूरा एक हफ्ते मेरा सिर ही नहीं धुला, तो ना मेहंदी लगाई है ना। तो अब थोड़ा सा मौसम सही हो रहा है और अब मुझे जल्दी जल्दी लगानी पड़ेगी क्योंकि अब करवा चौथ भी आने वाला है। उससे पहले मैं बालों को है ना ये जो मेहंदी लगा लगा कर थोड़ा सा सही कर लूँगी। और जी ये माने तो देखिए ऐसा नहीं है कि बाल बिल्कुल सफ़ेद हैं वो काले हो जाएंगे, हाँ पर ये नेचुरल कलर आ जाता है। तो यहाँ पर आपने देख ही लिया होगा पानी में मैंने एक पाउच कॉफ़ी का और मेरे पास है ना कुछ कहीं बाहर से ना वो चाय की पत्ती की ना पत्तियाँ आई थी, बहुत ही अच्छा गाढ़ा रंग है, तो वो हमें सूट नहीं करा, हमने पी नहीं, तो वो मैंने अपने बालों की मेहंदी वगैरह लगाने के लिए उसको रख दिया था। पानी पक रहा है और यहाँ पे मैं नेहा हर्बल वाली मेहंदी जो होती है ना वो लेती हूँ। और ये मेरे पास छोटी सी काली लोहे की कढ़ाई है, जंग भी लग रही है, कोई दिक्कत नहीं है, आप जंग लगी भी हो ना उसमें भी आप मेहंदी घोल लें, वो जंग हटाने की कोशिश भी ना करें, है ना, उसका भी बहुत अच्छा कलर आता है। एक तो हमें आयरन भी मिल जाता है उससे, ठीक है। और यहाँ पर मैंने ना मेहंदी में थोड़ा सा डाल दिया है दही। दही से क्या होता है ना, एक तो बालों को बहुत अच्छी वो मिलती है कंडीशनर, है ना, एक नमी सी रहती है। और जो हम काली मतलब लोहे की कढ़ाई में है और दही डालेंगे खट्टा, है ना, तो वो जो कलर छोड़ेगा। और यहाँ पर ये मैंने पहले भी आपको दिखाया था, मेरे पास ये आंवले का पानी, आंवले का पानी कैसे मैंने सर्दियों में ना आंवले की सब्ज़ी बनाई थी, तो आंवला उबाले थे, तो उसका जो पानी था ना वो मैंने मेरी ये शैम्पू की एक बोतल में भर के रख लिया था। देखिए कितना काला हो गया है, सर्दियों का है ये, जनवरी का, और इतना काला हो गया। और ये ना थोड़ा सा ना इसके अंदर शैम्पू था, हाँ जो ये शीशी है, तो इसकी वजह से ना ये जो आंवले का पानी है ना बिल्कुल सही रहा, ख़राब भी नहीं हुआ, क्योंकि शैम्पू का जो इसमें शैम्पू का वो थोड़ा सा उसके अंदर भी असर सा चला गया, तो थोड़े झाग की वजह से ना वो जो आंवले का पानी है वो सही रह गया। तो अब की बार मैं फिर बना के रख लूँगी। और ये देखिए पकते पकते इतना सा हो गया, मैंने गरम का गरम ही डाल लिया है। और बस इससे देखिए बहुत ही अच्छा कलर आएगा। और अब इसको ना थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ देंगे, उसके बाद लगाएंगे। और कम से कम आपको इसको ना दो से ढाई घंटे लगाना है। मैं तो दो से ढाई घंटे लगा लेती हूँ और मैं लगा के जी सो भी जाती हूँ, क्योंकि मैं सारा काम निपटा के ही लगाती हूँ। फिर मुझे लगता है कि मैं ना लेट जाऊँ, सो जाऊँ, मुझे बहुत अच्छी नींद आती है सच में, क्योंकि दिमाग में एक तो ठंडक सी बहुत अच्छी लगती है और एक तो ना सुकून भी बहुत मिलता है ना, क्योंकि सारा प्रेशर हमारे दिमाग में, सिर में ही रहता है ना। थोड़ा सा इससे क्या है ना, ठंडक सी, टेंशन सी ख़त्म सी हो जाती है। और मैं ना आराम से अब है ना लगा के दो से ढाई घंटे सोऊंगी। वैसे तो मेहंदी लगाने का ना एक घंटे का बहुत है, जितना भी कलर होना होता है ना वो एक घंटे में उतर के आ जाता है सिर पे। बट ये है कि भाई जब आप सुकून से टाइम से फ्री होकर लगा रहे हैं तो क्या दिक्कत है, फिर दो से ढाई घंटे भी लगा सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं, फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। सो जाएँ, लेट जाएँ ना तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर बस जी धीरे धीरे तैयारियाँ भी शुरू हो गई हैं शादी की, त्यौहार की, और बस बहुत ही ज़्यादा प्रेशर है। मैं तो बहुत ज़्यादा टेंशन लेने लगती हूँ। खैर जी हाँ होती है, सब कुछ होगा, आप त्यौहार भी निपटेंगे, शादी भी निपटेगी, पर यह है कि चलिए अपनी भी हमें देखभाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बस यहाँ पर ये लगा लिया मैंने, इसके ऊपर मैं लपेट लूँगी अब बस पन्नी, क्योंकि पन्नी ज़रूर लपेटें, बालों को सूखा ना छोड़ें। मेहंदी जो है ना, कोई कोई बोलता है कि सुखा लो, नहीं सुखाना ही नहीं है ना, बिल्कुल पन्नी लपेट के ना उसको मेहंदी है ना जितनी नमी में रहेगी ना उतनी अच्छा कलर देगी। और ये देखिए उंगलियों का कलर बहुत ही डार्क ब्राउन वाला आया, बहुत ही अच्छा वाला, जबकि मैंने ब्रश से लगाया था। बस लपेट ली है पन्नी और अब बस लेटूंगी, आराम करूँगी मैं भी। और बस अपने ब्लॉग का ही पे एंड करती हूँ। तो अच्छा लगा हो किसी वजह से तो ऐसे ही देखते रहिएगा। और विदा लेती हूँ आप लोगों से भी, मिलूँगी फिर से एक नए ब्लॉग के साथ। सभी अपना ध्यान रखिएगा। राधे राधे, जय माता दी।